शहनाज के बैक टू बैक प्रोजेक्ट आने को हैं और इसी बीच शहनाज और kartik Aryan की आने वाली मूवी पर फैंस के बीच बातें होने लगी है, जिस पर मेकर्स का भी रिएक्शन सामने आया है। क्या कुछ हुआ है यहाँ बताएंगे हम आपको अपनी इस वीडियो में पूरी बात, तो आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। लेकिन उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिए। ShehnaazGill वो उभरता सितारा है जो कि अभी इंडस्ट्री पर छाई हुई है। ShehnaazGill सोशल मीडिया के साथ साथ भाई बॉलीवुड में भी अपनी एक अलग पहचान बनाने को बिल्कुल तैयार है। ऐसी बात नहीं है कि ShehnaazGill सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया पर छाई हैं, भाई वो बॉलीवुड पर भी छाई हुई हैं और ये बात हम दावे के साथ कह सकते हैं, जिसमें एक बहुत बड़ा हाथ है शहनाज के फैंस का। शहनाज की फ़ैन फॉलोइंग इतनी ज़्यादा है और वो इतना ज़्यादा सपोर्ट करते हैं शहनाज को। अगर वो बातें ही करते हैं ना अगर ट्विटर पे, तो वो बातें भी भाई न्यूज़ में आ जाती हैं और वो बातें पहुंच चुकी हैं मेकर्स तक। यहाँ पर हम आपको बता दें कि ShehnaazGill की अभी बॉलीवुड डेब्यू होने वाला है भाईजान मूवी के साथ। उसके बाद रेहा कपूर के साथ उनकी फिल्म आएगी और उसके बाद आएगी मूवी 100% जो कि जॉन अब्राहम और रितेश देशमुख और नोरा फतेही के साथ ShehnaazGill स्क्रीन शेयर करती हुई नजर आएंगी और लीड रोल में नजर आएंगी। खुद शहनाज ने इन बातों को साफ किया है। अब यहाँ पर हम आपको बता दें कि फैंस का दिल मांगे मोर, भाई फैंस और भी ज़्यादा मूवीज़ में शहनाज को देखना चाहते हैं और ये सब चीज़ें तो हो गई गए। शहनाज बहुत सारी मूवीज़ करेगी क्योंकि शहनाज का फोकस अब सिर्फ और सिर्फ एक्टिंग में है और बिग स्क्रीन पर है। तो शहनाज के साथ फैंस देखना चाहते हैं kartik Aryan को एक मूवी में। अब शहनाज एक टाइम पर फैन रह चुकी हैं kartik Aryan की, वो हमारे फैंडम को बहुत अच्छे से पता है यार कि kartik Aryan क्या अहमियत रखाते हैं। तो kartik Aryan को देखना चाहते हैं ShehnaazGill के साथ एज अ हीरो, फैंस की ये तहे दिल से इच्छा है। अब kartik Aryan फाइनलाइज हो चुके हैं ashiqui3 के लिए और मेकर्स ने इस बात को क्लियर किया है कि एक्ट्रेस की तलाश अभी जारी है। तो यहाँ पर भाई फैंस पहुंच चुके हैं और शहनाज के नाम की चर्चा सबसे ज्यादा हो रही है इस मूवी के लिए। और शहनाज के और SidNaaz के फैंस इतने ज्यादा हैं, फैंडम इतना बड़ा है कि अगर ये किसी बात पर चर्चा भी करते हैं ना तो वो न्यूज़ की हेडलाइंस बन जाती है। और यहाँ पर ये खबरें पहुंच चुकी है मेकर्स तक, विशेष फिल्म्स तक। विशेष फिल्म्स और टी सीरीज जो कि मेकर्स है ashiqui3 के और जिन्होंने, अ, फाइनलाइज कर दिया है एक्टर को, मतलब kartik Aryan को, और वो एक्ट्रेस की तलाश कर रहे हैं। तो यहाँ पर उनका भी एक रिएक्शन सामने आ चुका है क्योंकि उनके कानों तक भी ये बातें पहुंच चुकी है। उन्होंने बहुत सारे ट्वीट्स को लाइक भी किया है और यहाँ पर उन्होंने ये चीज़ें साफ की है कि उन्हें एक फ्रेश चेहरा चाहिए इस मूवी के लिए, कोई भी ऐसी एक्ट्रेस चाहिए जो कि बहुत ज़्यादा फेमस भी हो और जिसे देखना लोग बहुत ज़्यादा पसंद भी करते हो। तो ये सारी ही क्वालिटीज़ शहनाज में है और मेकर्स का ऐसा रिएक्शन देखकर फैंस और भी ज़्यादा खुश हैं। तो यार हम एक उम्मीद रख सकते हैं कि शहनाज हो सकता है kartik Aryan के साथ ashiqui3 में हमें नजर आ जाएं, क्योंकि ये एक न्यूज़ नहीं है, कोई एक कंफर्म न्यूज़ नहीं है गाइस, ये तो एक चर्चा का विषय है जो फैंस के बीच में चल रहा है और अभी मेकर्स का जिस तरह से रिएक्शन आ रहा है वो सारी बातें हम आप तक पहुंचा रहे हैं। तो यस गाइस, क्या है कहना आपका इस बारे में और मेकर्स के रिएक्शन पर आप क्या कहना चाहेंगे, comment में आके हमें ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करेगा लेटेस्ट अपडेट्स के लिए, क्योंकि बहुत सारी अपडेट शहनाज के प्रोजेक्ट्स पर आ रही है जो कि हम आप तक ज़रूर पहुंचाएंगे। Thanks for watching guys.